आज हम डिस्कस करने वाले हैं cash withdraw and cash deposit की entry आपको कैसे पास करनी है tally prime में। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आप अपने बैंक से cash withdrawal कर रहे हैं तो उसकी entry आपको कैसे पास करनी है tally prime में, एंड आप अपने बैंक में cash deposit कर रहे हैं तो उसकी entry आपको कैसे पास करनी है tally prime में। तो चलिए देख लेते हैं cash withdrawal की एंड cash deposit की कैसे आपको entry पास करनी है tally prime में।
Tally prime को ओपन कर लीजिए एंड गेटवे ऑफ Tally से आपको वी प्रेस करना है। वी प्रेस करने के बाद राइट हैंड साइड से आप कॉन्ट्रा वाउचर को सेलेक्ट कर लीजिए। कॉन्ट्रा वाउचर में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको cash deposit की entry पास करनी है tally prime में। कॉन्ट्रा वाउचर को सेलेक्ट कर लीजिए एंड एफ टू प्रेस करके आपको डेट को चेंज कर लेना है। अब यहाँ देखिए हम cash deposit कर रहे हैं, यानी कि बैंक में हम cash दे रहे हैं, बैंक रिसीव कर रहा है। तो हमें क्या करना है, cash को हम यहाँ पे क्रेडिट करेंगे क्योंकि cash का जो लेजर है वो अमाउंट देगा, तो cash हम क्रेडिट करेंगे। सपोज़ कीजिए फिफ्टी थाउजेंड हम cash deposit कर रहे हैं तो cash को हमें फिफ्टी थाउजेंड क्रेडिट कर देना है। एंड यहाँ पे आपको बैंक सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका बैंक है। तो हम यहाँ पे एक्सिस बैंक में फिफ्टी थाउजेंड cash deposit कर रहे हैं, तो बैंक को हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे फिफ्टी थाउजेंड से। यहाँ पे आप सारी इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हैं, अगर नहीं फिल करना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। नरेशन में मेंशन कर सकते हैं कि आपने cash deposit करवाया है फिफ्टी थाउजेंड और डेट, सारी इंफॉर्मेशन डिटेल में नरेशन में मेंशन कर दीजिए। तो इस टाइप से हमने देखा कि कैसे cash deposit की entry आपको पास करनी है, cash को आपको क्रेडिट करना है एंड बैंक को आपको डेबिट करना है। इस टाइप से चलिए एक और entry पास करके मैं आपको शो करती हूँ। सपोज़ कीजिए आपके कंपनी के दो बैंक अकाउंट हैं, तो दूसरे बैंक में अगर आप cash deposit कर रहे हैं तो उसके लिए आपको कॉन्ट्रा वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। एफ टू प्रेस करके आप डेट चेंज कर लीजिए जिस भी डेट में आप cash deposit कर रहे हैं बैंक में। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे हम cash को करेंगे क्रेडिट क्योंकि cash के अकाउंट से पैसे जा रहे हैं। तो डेट चेंज करने के बाद आपको सेलेक्ट कर लेना है cash वाला लेजर। Cash वाला लेजर हम क्रेडिट कर देंगे। सपोज़ कीजिए फिफ्टी थाउजेंड हम बैंक में डिपॉजिट कर रहे हैं तो फिफ्टी थाउजेंड आपको cash को क्रेडिट कर देना है। एंड यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे एंड यहाँ देखिए बैंक, तो पहले हमने एक्सिस बैंक में किया था, अब यहाँ पे आप बैंक को चेंज कर सकते हैं। तो बैंक को चेंज करने के बाद बैंक आप यहाँ पे डेबिट कर लीजिए। तो हमने यहाँ पे एस बी आई में cash deposit करवाया है। अब चलिए बैलेंस शीट में अगर आप देखना चाहते हैं जो आपने cash deposit किया है वो entry आपको कहाँ शो होगी, तो चलिए गो टू में चलते हैं। बैलेंस शीट को ओपन कर लीजिए। उसके बाद ओपन करना है आपको करेंट असेट्स में। जब आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे बैंक अकाउंट शो होगा।
यहाँ एंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए दोनों बैंक दिख रहे हैं, Axis bank and SBI. तो एंटर प्रेस करके आप देखेंगे तो देखिए आपको जो हमने Cash deposit करवाया था वो फिफ्टी थाउजेंड डेबिट साइड में शो हो रहा है। ऊपर आप देखेंगे तो फाइव हंड्रेड क्रेडिट है एंड यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड एडजस्ट हो गया है। तो उस टाइप से आप देख सकते हैं एसबीआई में भी जो हमने फिफ्टी थाउजेंड का Cash deposit करवाया था वो भी आपको डेबिट साइड में शो हो रहा है। तो इस टाइप से आपको Cash deposit की entry पास करनी है tally prime में। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आपको cash withdrawal की entry पास करनी है tally prime में। तो कॉन्ट्रा वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, एफ टू प्रेस करके आपको डेट को चेंज कर लेना है। हम यहाँ पे cash withdrawal की entry कर रहे हैं तो बैंक से पैसे हम रिसीव करेंगे, यानी कि बैंक क्रेडिट होगा और Cash डेबिट होगा। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है जिस भी बैंक से आप कैश विड्रॉ करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे दो बैंक हैं, Axis bank and SBI bank. तो जिस भी बैंक से आप कैश विड्रॉ करेंगे उस बैंक को आपको सेलेक्ट करना है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद सपोज़ कीजिए आप फिफ्टी थाउजेंड बैंक से कैश विड्रॉ कर रहे हैं तो आपको बैंक को यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड से क्रेडिट कर देना है एंड कैश का जो लेजर है वो हम फिफ्टी थाउजेंड से डेबिट कर देंगे। तो इस टाइप से आपको बैंक को क्रेडिट कर देना है एंड कैश वाले लेजर को हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे। Cash withdrawal अगर आप करते हैं बैंक से, नरेशन में आप मेंशन कर दीजिए Cash withdrawal कितने अमाउंट का है, किस डेट में आपने किया है, सारी इन्फॉर्मेशन आप Cash withdrawal के नरेशन में फिल कर लीजिए। इस टाइप से चलिए एक और entry करके देख लेते हैं। कॉन्ट्रा वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, एफ टू प्रेस करके आपको डेट को चेंज कर लेना है। जिस भी डेट में आप बैंक से कैश विड्रॉ करते हैं, अब यहाँ पे आपको बैंक को सेलेक्ट कर लेना है। जिस भी बैंक से आप कैश विड्रॉ करेंगे, तो हम यहाँ पे एसबीआई से कैश विड्रॉ कर रहे हैं, तो एसबीआई को आपको क्रेडिट कर लेना है। वन लाख रुपीज़ हम यहाँ पे कैश विड्रॉ कर रहे हैं। अब उसके बाद देखिए कैश को आपको डेबिट कर देना है। तो इस टाइप से आपको Cash withdrawal की entry करनी है, बैंक को क्रेडिट करना है एंड कैश को आपको डेबिट कर देना है। नरेशन में आप मेंशन कर सकते हैं cash withdrawal one lakh rupees किस डेट में किया है, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके नरेशन में इस entry को सेव कर लीजिए। इस टाइप से आपको बैंक में Cash withdrawal की entry करनी है। चलिए गो टू में चलते हैं, बैलेंस शीट में चल के देख लेते हैं जो हमने entry पास की है वो entry हमें कहाँ शो होगी। तो बैलेंस शीट को ओपन कर लीजिए। उसके बाद हम जाएंगे करेंट असेट्स में, उसके अंडर में आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट शो होगा।
बैंक अकाउंट को ओपन कर लीजिए एंड यहाँ पे जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपको दोनों एंट्री शो होगी, जो cash withdrawal की है एंड जो Cash deposit की है। तो इस टाइप से आपको tally prime में cash withdrawal की एंड Cash deposit की एंट्री पास करनी है tally prime में। I wish ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।